देखें, ये 3 साल पहले ही एक्सपेरिमेंट में करके पीटीआई की हुकूमत में दिखा चुका हूँ फवाद चौधरी साहब को, इमरान खान साहब को, हम कचरे से bijli पैदा कर सकते हैं और जो फैक्ट्रियाँ bijli की वजह से बंद हुई पड़ी हैं वो भी इंशाअल्लाह ताला आन होंगी तो उनमें भी लोगों को रोज़गार मिलेगा। हम हवा से भी bijli पैदा कर सकते हैं, हम कचरे से भी bijli पैदा कर सकते हैं। ये जो सियासतदान बैठे हुए हैं, ठीक है, सीटों के ऊपर, ठीक है, इनका खाना पीना तो बंद हो जाएगा, क्योंकि इसलिए कि इस पर तो बैठ के सियासत करते हैं कि आज फलाना गटर के बंद हो गया, आज इतने लोग मर गए, कराची के अंदर गटर बंद हो गया। जब बारिश का या सैलाब का पानी आता तो वो इस कचरे की वजह से आता है, क्योंकि नदी नाले बंद होते हैं। जो कुछ इन्वेस्टर हैं जो कोई काम करना चाहते हैं, लेकिन वो तो हुकूमत से डरते हैं कि हुकूमत भी इसमें आएगी। एक चीज़ को तैयार करने में bijli हमारी 500 रुपये की खर्च हो रही है, अगर वहाँ ही हमारी bijli 100 रुपये की खर्च होगी तो वो उस चीज़ का रेट 400 रुपये वैसे ही कम आ जाएगा। और मसला ये क्या है कि उनको पता है हमारा खाना पीना बंद हो जाएगा अगर हम bijli सस्ती कर देंगे तो आवाम को कैसे लूटेंगे।
अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, AusafDigital के साथ मैं हूँ आपकी मेज़बान आमना मजीद। नाज़रीन, जैसे कि हम जानते हैं कि हमारे मुल्क पाकिस्तान को बहुत सारे मसाइल का सामना है। महंगाई के बारे में तो हम सभी जानते हैं और जैसे जैसे महंगाई बढ़ती है तो वैसे वैसे जो अशियाए ज़रूरियात ज़िंदगी होती हैं उनकी कीमतों में इजाफ़ा होता रहता है। आटे की सूरत हाल हम सबके सामने, इस तरह बहुत सारी इन्फ्लेशन जो है वो रोज़ बरोज़ बढ़ती जा रही है, चीज़ों की कीमतों में इजाफ़ा होता जा रहा है। और इसी तरह जब पेट्रोल और डीज़ल की कीमतों में इजाफ़ा होता है तो और भी बहुत सारी ज़रूरियात ज़िंदगी की चीज़ें होती हैं जिनमें इजाफ़ा होता रहता है। तो जनाब, पाकिस्तान में बहुत सारी चीज़ें जो है इन्वेंट होती रहती हैं, बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो अपने ओन पे काम करते रहते हैं और ऐसी ऐसी चीज़ें बनाते हैं जो देखकर बंदा दंग रह जाता है और अगर उन्हें जिन मसाइल का हल हमें नहीं मिल रहा उन मसाइल का हल हमें शायद मिल जाए। मैं मिलवाऊँगी आपको आज अब्दुल जब्बार साहब से, जिन्होंने एक ऐसी मशीन जो है वो ईजाद की है जिसमें वो कचरा डालते हैं और उस कचरे के ज़रिए जो है वो पेट्रोल बनाया जाता है। अभी तक 3 साल गुजरने के बावजूद अभी तक जो है वो हुकूमत की तरफ से कोई इन्हें सपोर्ट क्यों नहीं मिलता, आइए इनसे जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी, सबसे पहले तो इस चीज़ के बारे में बताएं, इस मशीन के बारे में बताएं जो आपने जो है वो इन्वेंट की है, किस तरह आपको ख़याल आया और ये किस तरह काम करती है?
वालेकुम सलाम। देखें, ये 3 साल पहले ही एक्सपेरिमेंट में करके पीटीआई की हुकूमत में दिखा चुका हूँ फवाद चौधरी साहब को, इमरान खान साहब को, सारों को दिखा चुका हूँ कि हम कचरे से bijli पैदा कर सकते हैं, हम इससे पेट्रोल और डीजल भी बना सकते हैं और कचरा हमारे मुल्क के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। इससे हम गरीब आवाम को रिलीज़ दे सकते हैं, गरीब आवाम को सस्ती bijli दे सकते हैं। एक वाहिद bijli है जो गरीब आवाम को सस्ती दी जाए तो मेरे हिसाब से महंगाई और बेरोज़गारी ख़त्म हो जाती है, क्योंकि सस्ती bijli होगी तो बाहर से लोग भी आएंगे, फैक्ट्रियाँ चला लगाएंगे और रोज़गार खुलेगा। और जो फैक्ट्रियाँ bijli की वजह से बंद हुई पड़ी हैं वो भी इंशाअल्लाह ताला आन होंगी तो उनमें भी लोगों को रोज़गार मिलेगा। इस तरीके से हमारे मुल्क में महंगाई और बेरोज़गारी ख़त्म हो सकती है।
इस मशीन के बारे में मुझे बताएं कि किस तरह काम करती है और इस पर कितनी कॉस्ट आई है।
देखें, जो एक्सपेरिमेंट था उस वक्त तो बहुत ज़्यादा ख़र्चा हुआ था। ये तो एक डेमो बना के दिखाया जा रहा है कि हम ये छोटा सा 3 से 4 kg कचरा डल रहा है, ये एक डेमो है। हम अगर इसको फैक्ट्री लेवल पे लगाएं, जैसे दूसरे मुल्कों में इंडिया में लगी हुई, दूसरे मुल्कों में लगी हुई हैं, वो कचरे से bijli एनर्जी पैदा कर रहे हैं और वो अपनी आवाम को दे रहे हैं। इसी तरह पाकिस्तान हुकूमत अगर चाहे तो हमारी आवाम को bijli हम फ्री में दे सकते हैं, सस्ती दे सकते हैं। हम नहरों से भी bijli पैदा कर सकते हैं, हम हवा से भी bijli पैदा कर सकते हैं, हम कचरे से भी bijli पैदा कर सकते हैं। हमारे पास अल्लाह ताला की रहमत से बहुत सारे सोर्स हैं।
पाकिस्तान को सबसे ज़्यादा जिन मसाइल का सामना उस पर भी काबू पाया।
तो अगर कचरे का हल हो जाएगा तो फिर तुम्हारा मुल्क साफ़ हो जाएगा। ये जो सियासतदान बैठे हुए हैं, ठीक है, सीटों के ऊपर, ठीक है, इनका खाना पीना तो बंद हो जाएगा, क्योंकि इसलिए कि इस पर तो बैठ के सियासत करते हैं कि आज फलाना गटर के बंद हो गया, आज इतने लोग मर गए, कराची के अंदर गटर बंद हो गया और कराची के अंदर नाला बंद है कचरे की वजह से, तो इनकी सियासत ख़त्म हो जाएगी। जैसे सिंध है, पंजाब है, हर जगह लाहौर चले जाए, जहाँ भी चले जाएँ, लोग दुश्वार हो जाती। जब बारिश का या सैलाब का पानी आता तो वो इस कचरे की वजह से आता है, क्योंकि नदी नाले बंद होते हैं।
मुझे बताएं कि ये मशीन किस तरह काम करती है, प्रोसीजर क्या है?
इस प्रोसीजर यही है कि कचरे को हम साफ ज़रा, अगर कचरा जब बनता है या ये बनने का प्रोसीजर आता है, इसलिए क्रूड तेल से ही कचरा बनाया जाता है। प्लास्टिक नुमा चीज़ जो भी है क्रूड तेल से ही बनाई जाती है। अगर हम दोबारा उसको हीट देंगे तो हम उसी क्रूड तेल को दोबारा हासिल कर सकते हैं।
तो वो मतलब आप जो है वो कचरा इसके अंदर डालते हैं और फिर जो है वो
बस नीचे से हीट देते हैं तो इससे जो भाप उठती है वही हमारा क्रूड तेल बन जाता है। और पेट्रोल डीजल अगर हम फिल्टर मशीन लगा देते हैं, पेट्रोल डीजल बाहर आ जाता है।
ये मतलब ये आइडिया कितना अच्छा है और ये आइडिया अगर इसको सपोर्ट किया जाए, इन्वेस्टर्स आएँ। अभी तक कोई इन्वेस्टर आपकी तरफ आया है?
बस पाकिस्तान है ना, यहाँ सिर्फ पूछा जाता है और फिर लोग हुकूमत से भी डरते हैं कि हुकूमत ना इसमें आ जाए, इन्वॉल्व हो जाए। हुकूमत से भी लोग जो कुछ इन्वेस्टर हैं जो कोई काम करना चाहते हैं, लेकिन वो तो हुकूमत से डरते हैं कि हुकूमत भी इसमें आएगी तो फिर हुकूमत हमें परेशान ना कर दे, हमारा पैसा ना ज़ाया हो जाए। हुकूमत ख़ुद तो आती नहीं, दूसरों को भी नहीं करने देती।
ये बहुत बड़ा अलमिया है कि जिन मसाइल का हमें सबसे ज़्यादा सामना है उसका हल जो है वो इस तरीके से निकालते हैं। लोग अपने ओन पे बहुत सारी चीज़ें करते हैं। यहाँ ये इन लोगों को ज़रूरत है, इन्वेस्टर्स की ज़रूरत है, हुकूमत की ज़रूरत है। हुकूमत वही बात है कि हुकूमत ने खेलना है, जिन चीज़ों पे वो खेल रहा है उसे पाकिस्तान की कोई परवाह नहीं है। तो 3 साल हो गए इस मशीन को बने हुए, कोई जो है वो इसमें हुआ है कि आपको कुछ फ़ायदा मिला हो, कोई रिज़ल्ट मिला हो?
आवाम को नहीं, पूरे मुल्क को फ़ायदा पहुंचता है, क्योंकि इससे महंगाई और बेरोज़गारी, जब एक bijli आप सस्ती 8 रुपये या 6 रुपये यूनिट गवर्नमेंट आवाम को देना शुरू कर दे तो महंगाई और बेरोज़गारी ख़ुद ब खुद ख़त्म होती है। जिस एक चीज़ को तैयार करने में bijli हमारी 500 रुपये की ख़र्च हो रही है, अगर वहाँ ही हमारी bijli 100 रुपये की ख़र्च होगी तो वो उस चीज़ का रेट 400 रुपये वैसे ही कम आ जाएगा।
ऐसा ही है, bijli भी जो bijli, पेट्रोल, डीजल हम जो है वो बाहर से मंगवा रहे होते हैं, जब हम खुद ही चीज़ बनाएंगे तो हमारे लिए भी वो आसानी होगी, सस्ती होगी।
देखिए, पेट्रोल डीजल को आप, मैं कहता हूँ हुकूमत छोड़ दे, चलो ये हुकूमत कहती है इस पर हम नहीं कुछ कर सकते, आप कम से कम एनर्जी तो पैदा कर सकते हैं ना। bijli जो हमारे मुल्क की पूरी ज़रूरत है, पेट्रोल डीजल अमीरों की ज़रूरत है और bijli हर घर की ज़रूरत है, हर गरीब की ज़रूरत है, क्योंकि उससे उसने Business भी करना होता है, अपने बच्चों का रिज़्क भी कमाना होता है।
बस मुझे आपकी बातें सुन के यही लग रहा है कि शायद हमारी हुकूमत चाहती नहीं है कि ये मुल्क जो है वो तरक्की करे, क्योंकि उसने अपने जो ये चंद चीज़ें हैं जिस पे खेलना है, और इस मुल्क को आज 2023 हो चुका है और 2023 में भी अगर पाकिस्तान में bijli, पानी, पेट्रोल, डीजल इनके मसाइल होंगे तो फिर क्या होगा। और बचपन से हम एक ही चीज़ पढ़ते आ रहे हैं कि हमारा मुल्क जो है वो एग्रीकल्चरल कंट्री है, यहाँ पे जो है वो ज़रूई मुल्क है, यहाँ पे ज़राअत होती है, लेकिन मुल्क के हालात तो कुछ और ही बता रहे हैं। तो अब्दुल जब्बार साहब की आपने बात सुनी, जो चीज़ उन्होंने इन्वेंट की है बहुत काम की चीज़ है। अगर इन्वेस्टर्स इन्हें जो है वो सपोर्ट करें, इन्वेस्ट करें, फैक्ट्रीज़ लगें, जब फैक्ट्रीज़ लगेंगी तो bijli के मसाइल से तो एटलीस्ट हम जो है वो निजात हासिल कर सकेंगे। तो अगर कोई देख रहा है, कोई सुन रहा है, तो खुदारा इनकी जो चीज़ इन्होंने बनाई है एटलीस्ट इसको सपोर्ट करें ताकि मज़ीद इस किस्म की चीज़ें बनती रहें और इन मसाइल से।
ये मैं आप ये देखेंगे, आपको गैस दिखाने लगा हूँ, अभी मैं आपको ये गैस दिखाने लगा हूँ, ये आप
जी जी ज़रूर, ये हमें गैस भी दिखाएंगे और आप भी देखेंगे।
ठीक है, ये इसका कंप्रेसर लगा हुआ है,
ये जो है वो कचरे से बना है नाज़रीन, ये कचरे से बना है।
ये कचरे से नीचे ईंट चल रही है, आप देखते होंगे सामने आपके, आप ही 15-20 मिनट से आई हैं, आपको रोका गया कि इसको कचरे को बैंड होने दो ताकि गैस बने, और उस तरफ ही आप देख रहे हैं कि कचरे से गैस बनाई जा रही है।
ऐसा ही है, बिल्कुल ऐसा ही है। इसके
इसी गैस को अगर हम जनरेटर के साथ अटैच करते तो हम bijli भी पैदा कर सकते हैं, क्योंकि मैं एक प्रोग्राम में लोगों को जनरेटर चला के दिखा चुका हूँ इस गैस से।
नाज़रीन ये वो लोग हैं जो अपना आइडिया लाते हैं, अपना दिमाग इस्तेमाल करते हैं और उस मुल्क के लिए कुछ करना चाहते हैं, लेकिन हमारी हुकूमत नहीं करना चाहती। तो अगर कोई इन्वेस्टर देख रहा है तो प्लीज़ इन लोगों से कांटेक्ट कीजिए। ये वो मसाइल हैं जिनको हल करने की अब अशद ज़रूरत है। आप मज़ीद पाकिस्तानी कौम जो है वो नहीं इन चीज़ों से लड़ सकती और इस किस्म की चीज़ें मज़ीद इन्वेंट होंगी, फैक्ट्रीज़ लगेगी तो इन मसाइल से निजात हासिल हो सकेगी। We really hope कि आपको अब्दुल जब्बार साहब से मिलकर अच्छा लगा होगा और उनका जो गिला और जो शिकवा था वो बिल्कुल मैं कहूँगी ठीक था, क्योंकि पिछले 3 साल से इन्होंने जो है वो ये चीज़ बनाई है। इन्होंने हुकूमती लेवल पर जो है वो लोगों के सामने रखी है, लेकिन किसी ने कोई रिस्पॉन्स नहीं दिया। लेकिन अपने ऑन पर जो है वो ये काम कर रहे हैं और we really hope कि ये चीज़ जो है वो हमारे जो हुक्मरान हैं उनके कानून तक जाएगी, इन्वेस्टर्स के कानून तक जाएगी। आप कुछ कहना चाहते हैं?
हुक्मरान के कानों तक तो कब की जा चुकी है, ये 3 साल से हुक्मरान के कानों तक नहीं गई। हुक्मरानों को सारा पता है और मसला ये क्या है कि उनको पता है हमारा खाना पीना बंद हो जाएगा अगर हम bijli सस्ती कर देंगे तो आवाम को कैसे लूटेंगे।
अगर आप लोग इनसे कांटेक्ट करना चाहते हैं अपने ऑन पे भी, तो मैं इनका नंबर जो है वो स्क्रीन पे लगा दूंगी, इनसे ज़रूर कांटेक्ट कीजिएगा। Thank you so much. AusafDigital से फिल वक्त इतना ही। आमना मजीद को इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।